Hello guys, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आज हम बात करेंगे एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से, वो भी कोलकाता की है। वहाँ के जो पीएचडी एडमिशन नोटिफिकेशन है वो ओपन यूनिवर्सिटी से है, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के। Hello guys, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आज हम आप सभी का स्वागत करते हैं एक और नोटिफिकेशन के साथ इस नई वीडियो में। ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से नोटिफिकेशन है और ये कोलकाता से है, ठीक है। ये एक स्टेट गवर्नमेंट ओपन यूनिवर्सिटी है, इसकी स्टार्टिंग आज ही से हुई है। नोटिफिकेशन कल आ गया था और इसकी लास्ट डेट आठ फरवरी दो हज़ार तेईस है। इसमें नेट जेआरएफ ओनली पीजी सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं तथा एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा और जो ये किसी प्रकार की फेलोशिप या स्कॉलरशिप होल्ड कर रहे हैं वो एंट्रेंस एग्ज़ाम से एग्जाम्प्ट होंगे, वो डायरेक्ट इंटरव्यू दे सकते हैं। तो सभी इन्फॉर्मेशन सीटों के साथ आपको दिखाते हैं ब्रीफली, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे। तो दोस्तों नोटिफिकेशन को दिखाने से पहले आप सभी को बता देंगे, अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, या आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी या पेपर वन का बुक वगैरह चाहिए, तो इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पेपर्स जो हैं वो प्रीवियस ईयर के ओरिजिनल पेपर हैं और सभी आपको दस पेपर के लगभग सेट मिलेंगे और ये आंसर की के साथ होंगे। तो पेपर अगर आप लेना चाहते हो तो सिर्फ पेपर ले सकते हो, रिसर्च मेथोडोलॉजी एंड सब्जेक्ट दोनों का एक साथ, और या तो अगर आप बुक लेना है तो बुक का भी लिंक है अमेजोन का, वहाँ से आप रिव्यू वगैरह चेक करके ले सकते हो। तो ये यूनिवर्सिटी है Netaji Subhash open university, the premier state open university in India. And आप इसका जो है देख सकते हो, ये वेस्ट बंगाल स्टेट में है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये इक्कीस एक दो हज़ार तेईस की नोटिफिकेशन है। Right side admission to PhD program, यहाँ से हम नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म और आपका रेगुलेशन भी देख लेना है। तो ये आप देख सकते हो, ये नोटिफिकेशन है admission notification for PhD program academic year दो हज़ार बाईस तेईस का। उन्नीस एक दो हज़ार तेईस का ये अब नोटिफिकेशन है, लेकिन इक्कीस एक को जो नोटिफिकेशन आया है। और इसमें जो आ, सीटें हैं वो आप देख लीजिए। सबसे पहले केमिस्ट्री है, physics, zoology, botany, Bengali, English language और हिस्ट्री, सोशियोलॉजी, एजुकेशन, कॉमर्स तथा management, library and information science से सीटें हैं, ठीक है। और इसके जो रिसर्च एरिया हैं उनको भी यहाँ पर दिया गया, वो भी आप देख सकते हो। एलिजिबिलिटी क्या है, तो एलिजिबिलिटी यहाँ पर पचपन परसेंट में आपका मास्टर्स या एम फिल होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ पर पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा S C, S T, O B C and E W S को, ठीक है, जिसमें कि आपको पचास परसेंट की एलिजिबिलिटी के अंतर्गत कैरी किया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, तो यहाँ पर आपका N S O U R E T test होगा, मतलब एलिजिबिलिटी रिसर्च एलिजिबिलिटी टेस्ट जो होता है वो होगा। एंड जो भी कैंडिडेट इसमें एग्जाम कैटेगरी वाले हैं उनको एंट्रेंस एग्जाम से एग्जाम रखा जाएगा। जैसे कि यहाँ पर कहा गया है कि the candidate who has qualified the fellowship scholarship in U G C NET और has valid score in C S I R U G C NET, GATE, C E D etcetera, ठीक है। तो ऐसे कैंडिडेट सभी जो हैं वो एंट्रेंस एग्जाम नहीं देंगे, वो डायरेक्ट इंटरव्यू में आएंगे। एंट्रेंस एग्जाम यहाँ पर सेवेंटी परसेंट वेटेज का है और इंटरव्यू थर्टी परसेंट वेटेज का। तो जो ये रिसर्च एलिजिबिलिटी टेस्ट है ये होगा कैसे, इसमें फिफ्टी परसेंट रिसर्च मेथोलॉजी आएगा, फिफ्टी परसेंट आपका सब्जेक्ट रहेगा। ये एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे एंड जो भी कैंडिडेट फिफ्टी परसेंट लाएगा वो क्वालिफाई माने जाएगा, या एग्जाम कैटेगरी वाले जो रहेंगे वो दोनों लोग का इंटरव्यू होगा और ये इंटरव्यू जो है वो इसका सेकेंड स्टेज रहेगा। फाइव परसेंट का छूट मिलेगा इसमें भी S C S T O B C को, ये लोग पैंतालीस परसेंट लाकर क्वालिफाई माने जाएंगे। एग्जामिनेशन सेंटर्स जो होगा एंट्रेंस एग्जाम का वो यहाँ पर दिया गया है और ये सारे सेंटर्स जो हैं वो कोलकाता में ही हैं, ठीक है, बाहर सेंटर नहीं दिया गया है। इंटरव्यू में आपको रिसर्च प्रपोजल वगैरह डिस्कस करना होगा वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर बता दी गई हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी दो हज़ार रुपये है और ये थोड़ा सा ज़्यादा भी है। ऑनलाइन एप्लीकेशन की स्टार्टिंग तेईस एक दो हज़ार तेईस से आठ दो दो हज़ार तेईस तक है। ऑनलाइन फ़ी कलेक्शन तेईस एक दो हज़ार तेईस से आठ दो दो हज़ार तेईस तक ही होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर document verification for the candidate as mentioned in five point A at university headquarter सोलह दो दो हज़ार तेईस से सत्रह दो दो हज़ार तेईस तक, ये ऑफिस आवर्स में ही आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है। वो सभी का वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट का नहीं है, जिनका है उसके बारे में यहाँ पर ऊपर यहाँ पर दिया गया है। ये फाइव पॉइंट ए जो नेक्सचर है इसमें दिया गया है, इसमें जो भी आते हैं उसके बाय अकॉर्डिंग बताया गया है, मतलब कि जो भी एग्जाम कैटेगरी वाले हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक प्रकार से उन्हीं में से होगा। यहाँ पर अप्लाई करने से पहले यहाँ का रेगुलेशन पीएचडी का एक बार देख लीजिएगा, उसमें जो भी चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं वो दी गई हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन ऑनलाइन ही है, अगर लिंक आज नहीं ओपन हुआ है तो कल लिंक ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग देख लीजिएगा, और कोई दिक्कत आती है तो आप बताइएगा। तो यहाँ पर एप्लीकेशन कैसे करना है उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। एडमिशन ऑफ यहाँ पर देख सकते हैं, आ, ये तो फॉरेन कैंडिडेट का है, एडमिशन का है। बाकी जो कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन है, कल से पोर्टल ओपन हो जाएगा। बाकी जो कैंडिडेट हैं फॉरेन के उनका तो ऑफलाइन है, डुअली फील्ड, ठीक है। तो और कोई भी दिक्कत आती है तो पूछिएगा और रेगुलेशन भी देख लीजिएगा, साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जा रहा है। तो thank you so much for watching. छोटा सा एप्लीकेशन था जिसे आपको आपको हमने बताया। ऐसी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।